रोतास जिले के तिलोथी प्रकट में मा तूतला भवानी की अतिप्राचीन मंदिर इस्तित है। ऐसी मानेता है कि तूतले स्वरी भवानी के दर्शन से ही मनवानसित फल की प्राप्ति होती है। राजा प्रताप धुल दीव द्वारे लिखवाए के दो सिलाले की हाज भी मौसूद है। तूतले स्वरी महवानी मंदिर के आसपास की प्राकृतिक छटा भीहद मंदुरम है। यह मंदिर तुतरा ही जल प्रताप के प्रत्प्रपात के मध्ध में अस्थापी थे। पुड़े रोतास और कैमूर जिले में ऐसी मनमोहक और मनभावन जल प्रापात दूसरा नहीं है। बिहार सरकार द्वारा इसको इको टुरिश्म स्पाट के रूप में भी विक्सित किया गया है। मुखे मार्गु से मंदिर तक आने के लिए एक जूला पूल का भी निर्मार किया गया है। इस पर चलना अपने आप में बेहत रुमाद चक है। स्वागत है आप सभीका नियू जिनाईन में। और आज आपको हम दिखाने जा रहे हैं रोहतास जिले के तिलोथु परखंड में मौझूद मातुतला भावानी मंदिर को। आपको पहले बता दे कि मातुतला भवानी मंदिर रहतास जिले के तिलोथू परखंड में उपस्तित है और वहाँ पे लोग दूर दूर से आते हैं दर्सन करने के लिए एको परेटक के नाम से भी मसुहूर है मातुतला भवानी और वहाँ परेटक के सल से भी लोग आते हैं लगतार आते हैं अब को हम बता दे हैं कि मातुतला भवानी का निक्तम जो रेलिवे स्टेशन है डेहरी और जो रोहतास जिले में पड़ता है और बताना चाहेंगे कि रो स्थाएं की गई वहाँ पे और अब तुतला भवानी काफी अच्छा परेटक अस्थल बन चुका है रहता है जीले के लिए दूर दूर तो लोग आते हैं वहाँ पे गोमने के लिए आपको बताना चाहेंगे कि हर साल मातुतला भवानी महत्चो करया जाता है इस महत्चों में देश चाने को कोने से बड़े-बड़े कालाकार सिर्कत करते हैं लोग उसका नंद लेते हैं और वहाँ पे काफी भीण भी होती है इस वर्ष भी हुआ था कारकरम जिला परसाशन के और से काफी बेवस्थाई की गई इस कारकरम को लेके उस कारकरम के में पावन सिंग ने तो काफी दर्ष नहीं है लोग वाटरफोल का दर्षन करने के लिए लागतार दूर दूर से आते हैं अभी तुमापे पानी कम हो चुका है लेकिन बरसाथ के मोसम में वहाँ वाटरफोल का अनंद लेने के लिए काफी दूर दूर से लोग आते हैं अमने कैबरा परसन बब